Hello friends, subscribe कीजिए हमारे चैनल webmastermanmohan को और रेगुलर नोटिफिकेशन प्राप्त करने के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। नमस्कार फ्रेंड्स, मैं मनमोहन स्वागत करता हूं आपका हमारी आज की क्लास में। आज की क्लास में फ्रेंड्स हम देखेंगे कुछ most important questions related to input and output units of computer. जैसा कि एक जनरल सा टॉपिक है, इनपुट और आउटपुट डिवाइसेस कौन कौन सी होती है, इससे रिलेटेड कौन कौन से क्वेश्चन हमारे बन सकते हैं आपके इस टॉपिक में, वो मैं आज आपको करवाऊंगा। जनरल काफ़ी बार क्या होता है कि आपके एग्जाम्स में भी ये क्वेश्चन बहुत बार पूछे जाते हैं, लेकिन काफ़ी बार सिमिलर होने के कारण इसका आंसर आप नहीं दे पाते हैं या हम भी कई बार कंफ्यूज होते हैं। तो इस जो क्लास में मैं आपको ये सारे इनपुट और आउटपुट यूनिट के जो क्वेश्चन हैं वो कवर करूंगा। तो आइए हम स्टार्ट करते हैं हमारे इनपुट और आउटपुट यूनिट के क्वेश्चंस। फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, joystick typically have a button on that is used to select the option pointed by the cursor. तो जॉयस्टिक के अंदर एक बटन होता है जो कहाँ पे होता है, इसके टॉप पे, जिसके द्वारा क्या किया जाता है कि किसी भी पॉइंटेड कर्सर को क्लिक करके उसे सेलेक्ट कर किया जाता है और उसका यूज किया जाता है। तो जॉयस्टिक जो मेनली है वो कंप्यूटर गेम्स में या रोबोट को कंट्रोल करने के लिए या इस तरह की कंट्रोलिंग यूनिट का जहाँ पे जहाँ पे काम आता है वहाँ पे ये जॉयस्टिक का यूज़ किया जाता है। तो सेकंड हम चलते हैं हमारे क्वेश्चन पे। Printer is also called the pin printer. तो यहाँ पे जो इसका राइट आंसर है वो है डॉट मैट्रिक्स। जो डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर होते हैं वो एक छोटी छोटी पिन के फॉर्मेट में होते हैं और जैसे जैसे ये पिन्स पेपर पे क्लिक होती है वैसे वैसे इनसे स्याही उस प्रिंट पेपर पे प्रिंट होती चलती है, इसी कारण इनको पिन प्रिंटर भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हमारे चलते हैं। Is a device which recognise physical और behavioural traits on the individual. तो जो बायोमेट्रिक सेंसर होते हैं, जैसे हम कई बार फिंगरप्रिंट लगाते हैं या फिर हमारे आंखों के सेंसर से किसी डिवाइस को हम स्टार्ट या ऑफ करते हैं, तो वो क्या कहलाती है, बायोमेट्रिक सेंसर कहलाते हैं, जो कि हमारे फिजिकल और जो हमारे बिहेवियर होता है उसके अकॉर्डिंग उसको कनेक्ट कर पाते हैं। स्मार्ट कार्ड रीडर, इसमें जो फर्स्ट ऑप्शन है वो जनरली जो कुछ स्मार्ट कार्ड आते हैं, जैसे कि आप अपने ए टी एम और देखते हो, इस तरह के जो कार्ड देखते हो उनके अंदर यूज होता है। ओ सी आर जो ऑप्टिकल करेक्टर रीडर है, ये ओ सी आर के जो करेक्टर जैसे कुछ स्पेशल करेक्टर होते हैं उनको रिकॉग्नाइज करने के लिए काम में आते हैं। और जो ऑप्टिकल मार्क रीडर है, ये ओ एम आर सीट जो आप कई बार क्वेश्चंस दे, देते हैं आप एग्जाम कंपटीशन एग्जाम्स और में, उनको रीड करने के लिए काम में आते हैं। तो इस तरीके से ये चारों हमने ऑप्शन देख लिए किस यूज में आते हैं। तो इसमें जो आपका राइट आंसर था वो था बायोमेट्रिक सेंसर, जो कि हमारे फिंगरप्रिंट या आंखों के सेंसर या इस तरह के हमारे अदर जो फिजिकल एक्टिविटी होती है या जो हमारे बिहेवियर होता है उसके अकॉर्डिंग उसको चेक करते हैं, तो वो बायोमेट्रिक सेंसर के द्वारा चेक की जाते हैं। तो आइए हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम चलते हैं। Is a protocol designed for recording and playing back music on digital synthesizer. तो एक ऐसा प्रोटोकॉल जो कि बैकग्राउंड म्यूजिक को प्ले करने के लिए या डिजिटल उस पर सिंथेसाइज करने के लिए काम में आता है, वो क्या है? एम I D I. इसकी शॉर्ट फॉर्म है एम I D I, इसकी फुल फॉर्म होती है म्यूजिकल डिजिटल इंस्ट्रूमेंट इंटरफेस। तो ये एक ऐसा प्रोटोकॉल है जो कि म्यूजिक को प्ले करने के लिए या उसको रिकॉर्ड करने के लिए बैकग्राउंड में एज ए प्रोटोकॉल यूज़ होता है। जी यू आई एक ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस है जो कि यूज़र को जनरली ग्राफिकल एक एनवायरनमेंट प्रोवाइड करवाता है और म्यूजिकल इंटरफेस एक इंटरफेस की तरह वर्क करता है। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा आपका C, musical digital instrument interface. Next question देखेंगे हम अब हमारा फिफ्थ क्वेश्चन है, a device used for video games, flight simulator, training simulator and for controlling industrial robot. तो मैंने आपको बताया था कि एक ऐसी इनपुट डिवाइस, ठीक है, वो कौन सी है? जॉयस्टिक। जॉयस्टिक से क्या कर सकते हैं हम? हमारे इंडस्ट्रियल रोबोट को कंट्रोल कर सकते हैं, वीडियो गेम्स को प्ले कर सकते हैं, फ्लाइट्स में या ट्रेनिंग जो होती है सिमुलेटर की उसके अंदर इसको यूज़ किया जाता है। तो जॉयस्टिक आप याद रखिएगा, जो बड़े बड़े गेम्स हैं, जो बड़ी कंपनीज जो गेम्स और बनाती हैं उनके अंदर भी ये काम में आते हैं। सिक्स नंबर पे चलते हैं हम। A hard copy would prepared on a dot matrix printer, plotter, typewriter. तो तीनों पे ही हम हार्ड कॉपी को प्रिपेयर कर सकते हैं। तो इसका जो राइट आंसर है वो है all of the above. Dot matrix printer, plotter और टाइपराइटर, ये तीनों ही पेपर पे कुछ प्रिंट करने के लिए यूज में आता है। तो डॉट मैट्रिक प्रिंटर एक टाइप का प्रिंटर है, प्लॉटर हमारे ग्राफिक जो अपने जो नक्शे और होते हैं ये बिल्डिंग के, उनके लिए काम में आते हैं, और टाइपराइटर आप जनरली देखते हो जो टाइपराइटर का वर्क होता है, तो वो टाइपराइटर जो टर्मिनल होते हैं उसमें वहाँ पे काम में आते हैं। तो तीनों ही एक हार्ड कॉपी के रूप में हमें एक आउटपुट यूनिट के प्रोवाइड करवाते हैं। नेक्स्ट हम सेवन्थ क्वेश्चन पे चलते हैं। सेवन्थ क्वेश्चन है ए लेजर प्रिंटर is. तो लेजर प्रिंटर क्या है? एक आउटपुट डिवाइस है, ठीक है, क्योंकि ये हमें आउटपुट के रूप में प्रिंट आउट देती है किसी पेपर पे, जैसा भी आपके द्वारा पेपर उसमें इनपुट किया गया था। तो आउटपुट डिवाइस है एक लेजर प्रिंटर। तो एक जनरल सा क्वेश्चन था जो कि बहुत ईजी सा है, आप इसको देख सकते हैं। Next eight number question, a marker on the computer screen use to show the current position is called. तो ये एक मार्कर चलता है जो स्क्रीन पे, जैसे मेरे यहाँ पे भी चल रहा है, तो ये क्या कहलाता है? कर्सर कहलाता है। तो जैसे मैं जहाँ जहाँ इसे मूव करूँगा वहाँ वहाँ ये मूव होता चलेगा, तो ये क्या कहलाता है? कर्सर। तो इसका जो राइट आंसर है वो क्या है? सी, कर्सर। इस तरीके से हम चलते हैं हमारे नेक्स्ट नाइन नंबर क्वेश्चन पे। A parallel port is most often used by printer. तो प्रिंटर क्या करता है? एक पैरेलल इनपुट केबल होती है, एक पैरेलल केबल्स होती है जो कि हमारे जो कैबिनेट होता है सी पी यू का उसके अंदर कनेक्ट होती है, जिससे प्रिंटर के लिए जो हम कमांड यूज़ करते हैं वो वहाँ से एज ए आउटपुट जाती है और प्रिंटर के पास रिसीव होती है और उससे वो पे हमें प्रिंट आउट प्राप्त होता है। तो पैरेलल पोर्ट क्या करता है, प्रिंटर की केबल को केबल के थ्रू कनेक्ट होता है और हमें प्रिंट आउट प्रोवाइड करवाता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम हमारा ten number. A printer that prints one line at a time has a pre defined set of character is called drum. तो ड्रम क्या करता है कि एक प्रिंटर में जैसे हम प्रिंट कमांड देते हैं तो प्रिंटर के अंदर एक ड्रम लगा होता है, जैसे कि आपको यहाँ पे ये शो हो रहा है। ये क्या है, ये एक ड्रम है। ड्रम के ऊपर क्या होता है, एक प्री डिफाइंड करेक्टर का सेट यहाँ पे आके टेम्परेरी इंप्रेस हो जाता है या एम्बोस हो जाता है, और जैसे ही वो वापस पेपर पे जाता है तो इसकी जो वापस जो इम्प्रेशन कहाँ चला जाता है, पेपर पे, और पेपर के रूप में इसमें हमें आउटपुट मिलता है। They have a cylindrical drum with character embossed on its surface in the form of circular band. तो एक सर्किल के रूप में ये घूमता रहता है और इस तरीके से हमें प्रिंट आउट मिलता है। तो इसका जो राइट आंसर है वो है ड्रम। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं वो हमारे, ये काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है और काफ़ी और पूछा भी जाता है एग्जाम में, तो आप इसे ध्यान भी रखिएगा। A thermal transfer printer is a printer that uses heat to register an impression on a paper. तो जो हीटिंग को यूज करते हुए, जो हीट मीन्स गर्म हीटिंग को यूज करते हुए जो प्रिंट देते हैं वो क्या कहलाते हैं, नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर, जो कि डायरेक्ट प्रिंट नहीं होते हैं किसी भी पेपर पे, वो नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर कहलाते हैं। तो प्रिंटर दो तरीके होते हैं, एक इम्पैक्ट प्रिंटर, एक तो हो गया इम्पैक्ट प्रिंटर जो कि आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है इम्पैक्ट प्रिंटर, और एक हो गया नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर। तो नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर कौन कौन से होते हैं, इंकजेट, थर्मल और लेजर। इंकजेट, थर्मल और लेजर प्रिंटर क्या करते हैं, पहले एक ड्रम पे अपना एम्बोसिंग को प्रिंट करते हैं, फिर एम्बोस से वो प्रिंट वापस पेपर पे आता है। जबकि इम्पैक्ट प्रिंटर क्या करते हैं, इम्पैक्ट प्रिंटर डायरेक्ट एक डॉट मैट्रिक्स या पिन के रूप में होता है जो डायरेक्ट पेपर पे ही चलता रहता है, और इसके बीच में एक रिबन टाइप सा लगा होता है। जैसे रिबन पे वो अक्सर क्लिक होता है, क्लिक होते वो क्या होता है, उस पेपर पे प्रिंट हो जाता है। तो इसमें हीटिंग का कोई सिस्टम नहीं होता है। जबकि नॉन इम्पैक्ट जो क्या करता है, यूज करता है heating to register an impression on paper. तो सबसे पहले वो ड्रम पे जाता है, फिर ड्रम से वो हीट होता हुआ इस पे जाता है, पेपर पे जाता है, और फिर उसको हीट करते हुए पेपर प्रिंट आउट निकलता है। तो प्रिंटर के जो दो टाइप थे वो कौन से थे, इम्पैक्ट और नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर। तो ये फ्रेंड्स ध्यान रखिएगा, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन था ये। ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन पे चलते हैं हम हमारे। A web camera is a video capturing device attached to the computer system mostly using a U S B port. तो हमेशा क्या होता है कि जो वेब कैमरा है वो वीडियो कैप्चरिंग के बाद जो अटैच होता है कंप्यूटर सिस्टम में, वो यू एस बी पोर्ट के थ्रू अटैच होता है। तो यू एस बी पोर्ट इसमें राइट आंसर मिलेगा आपको। इसका राइट आंसर है U S B port. Next thirteen number question, among the optical Sorry, among the options which of the following computer input device enable video conference. ठीक है, तो इसमें वेब कैम के थ्रू हम वीडियो कॉन्फ्रेंस को इनेबल कर सकते हैं हमारे कंप्यूटर पे। माइक्रोफोन केवल सुनने के काम में आता है, digital camera digital photos click करने के काम में आता है, वॉइस रिकॉग्निशन एक वॉइस को रिकॉग्नाइज करने के लिए काम में आता है, जबकि वेब कैम के थ्रू हम एक हमारी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग को अटेंड कर सकते हैं या उसे उस पर कार्य कर सकते हैं। तो इसका राइट आंसर है वेब कैम। तो फ्रेंड्स कंफ्यूज नहीं होना है हमें, ये छोटे छोटे क्वेश्चंस हैं लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। आप इस वीडियो को अंत तक देखिए और भी काफ़ी अच्छा सारे क्वेश्चन मैंने आपके लिए सेलेक्ट किए हैं। इस तरीके से हम चलते हैं फोर्टीन नंबर क्वेश्चन पे। An example of peripheral equipment is, तो पेरिफेरल इक्विपमेंट क्या कहलाते हैं? प्रिंटर। पहले मैं आपको पेरिफेरल इक्विपमेंट के बता, बारे में बता देता हूँ। जो ये जनरल जैसे कीबोर्ड है, माउस है, या आपके प्रिंटर है, या स्कैनर है, या डिजिटल कैमरे हैं, ये सारे क्या है? पेरिफेरल इक्विपमेंट है जो कि इनपुट डिवाइसेस भी हो सकती है और आउटपुट डिवाइसेस भी हो सकती है। तो इसमें एक आपको दिखाई दे रहा है प्रिंटर। प्रिंटर क्या है? पेरिफेरल जो इसके साथ कनेक्ट होती है केबल के थ्रू। इसी तरीके से सी पी यू जो होता है, ये सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट होता है, ये पेरिफेरल डिवाइस नहीं है। स्प्रेडशीट एक सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन का टाइप है, तो ये भी पेरिफेरल डिवाइस नहीं है और ये बिल्कुल भी नहीं है। तो जो एक प्रिंटर है वो क्या है? पेरिफेरल डिवाइस है जो कि एक सी पी यू और कैबिनेट के साथ में कनेक्ट होके, एक कंप्यूटर के साथ कनेक्ट होके वर्क करती है, वो पेरिफेरल डिवाइस या इक्विपमेंट कहलाते हैं। नेक्स्ट फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन देखते हैं। Any data and instructions enter in the memory of computer. जो भी हम डेटा को इंस्ट्रक्ट करते हैं या कोई डेटा एंटर करते हैं हमारी मेमोरी के अंदर, तो वो किसके थ्रू होता है? इनपुट डिवाइसेस के थ्रू। ठीक है, तो जो भी हम एंटर करेंगे वो सबसे पहले इनपुट डिवाइस में जाएंगे, फिर वो स्टोर होंगे। यदि आप स्टोर करोगे तो फिर उसके बाद उसका जो आउटपुट है वो आउटपुट यूनिट पे शो होगा। ये क्या कहलाएंगे? इनपुट डिवाइसेस कहलाएंगी। Sixteen number question, cathode ray tube, जो कि सी आर टी की फुल फॉर्म भी है। सी आर टी का यदि आपका फुल फॉर्म का क्वेश्चन आता है तो उसका फुल फॉर्म क्या होता है? Cathode ray tube. तो cathode ray tube is a form of monitor. तो मॉनिटर के अंदर जो डिस्प्ले के लिए जो एक ट्यूब लगती है उसको क्या बोलते हैं? सी आर टी बोलते हैं, और इसीलिए इनको सी आर टी मॉनिटर भी कहते थे। पुराने जो टाइम में मॉनिटर आते थे एक टी वी के तरीके, तो वो सी आर टी मॉनिटर भी कहलाते थे। वो इसीलिए कहलाते थे क्योंकि इनके अंदर एक सी आर टी ट्यूब लगी होती थी जिसको कैथोड रे ट्यूब कहते हैं। तो इसकी फुल फॉर्म भी है कैथोड रे ट्यूब सी आर टी की, और इसका जो राइट आंसर है वो है monitor. Seventeen number question, C D ROM stands for. तो सी डी रोम की फुल फॉर्म क्या है? Compact disc read only memory. ये काफ़ी कंफ्यूज होता है जब एक साथ एक जैसे आते हैं ना ऑप्शंस, तो ये काफ़ी कंफ्यूज होते हैं। तो इसका जो राइट आंसर है वो है compact disc read only memory memory क्योंकि सी डी रोम क्या करता है? रोम रीड ओनली मेमोरी, केवल रीड करता है इसको। यदि सी डी राइटर आता यहाँ पे, सी डी राइटर का तो राइट और रीड दोनों काम करता है वो, लेकिन यहाँ पे आपको सी डी रोम के बारे में पूछा गया, ना कि सी डी राइटर के बारे में। तो इसलिए इसका फुल फॉर्म क्या है? Compact disc read only memory. Compact disc जो आप सी डी यूज करते हैं उसको कॉम्पैक्ट डिस्क कहते हैं, उसकी फुल फॉर्म। और जब पूरा नाम आ गया सी डी रोम तो ये पूरा नाम क्या होगा? कॉम्पैक्ट डिस्क सी डी की फुल फॉर्म और रोम की रीड ओनली मेमोरी। तो इस तरीके से इसको टुकड़ों में भी आप याद कर सकते हैं।
Next eighteen number question, control shift and alt are called as a modifier key. ये मॉडिफायर की कहलाती है जिसके जिससे आप क्या कर सकते हैं, कुछ कमांड्स को भी यूज कर सकते हो, जिस कमांड से उस की का जो काम करने का या फंक्शनिंग है उसकी वो चेंज होती है, तो इसके लिए इसको मॉडिफायर की बोलते हैं इनको। इसके अलावा फंक्शंस की भी होती है जो एफ वन से एफ ट्वेल्व तक है, अल्फाबेटिक की भी है जो ए टू जेड है, ठीक है। इसके अलावा न्यूमेरिक की भी है, कुछ स्पेशल एडजस्टमेंट की भी है, फंक्शंस की भी है, तो वो सारी कीज भी अवेलेबल है आपके कीबोर्ड पे। तो ये जो कंट्रोल शिफ्ट और ऑल्ट है ये स्पेशल मॉडिफायर की कहलाती हैं। नाइनटीन नंबर क्वेश्चन पे हम चलते हैं। Default pointing device of a laptop is, तो टच पैड जो है इसमें बाय डिफॉल्ट दिया हुआ है, तो जो पॉइंटिंग डिवाइस है वो क्या है इसमें, touch pad. Pointing device mouse को भी कहते हैं, माउस भी एक तरह का पॉइंटिंग डिवाइस है। इसके में केवल इसका नाम चेंज किया गया, तो नाम चेंज हुआ तो आप कंफ्यूज मत होइएगा, इसका आप ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट हम चलते हैं ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन पे। Devices that allows you to put information into the computer. तो जब आप कोई भी इंफॉर्मेशन को पुट करते हैं कंप्यूटर पे, ठीक है, जो आपको अलाउ करती है, जैसे आप कीबोर्ड आपको अलाउ कर रहा है कुछ इंफॉर्मेशन इनपुट करने के लिए, तो उसको उन डिवाइसेस को कौन सा बोलते हैं, इनपुट डिवाइसेस बोलते हैं, जो कि आपके इनपुट के द्वारा कंप्यूटर के अंदर जा रही है। तो ये क्वेश्चन एक पहला भी ऐसा क्वेश्चन आया था जो इसका सिमिलर था, और ये भी इस तरह का एक सिमिलर क्वेश्चन था, तो इसमें आपको कंफ्यूज नहीं होना है। Next twenty number twenty one number question पे चलते हैं। Devices that let the computer communicate with you. अब देखो क्वेश्चन मिलते जुलते हैं, लेकिन इसका राइट आंसर क्या है, आउटपुट। इसका देखो मीनिंग समझिएगा, वो डिवाइसेस जो कंप्यूटर की हैं और आपसे कम्युनिकेट करती है, तो कंप्यूटर में आपसे आपकी जो आउटपुट यूनिट है वो कम्युनिकेट करती है। जैसे आप आपके पास प्रिंटर से प्रिंट आया तो उससे आपको कम्युनिकेशन प्रोवाइड हुआ, जैसे आपको आपके डिस्प्ले पे आपके मॉनिटर पे ही कुछ इंफॉर्मेशन मिली तो वो आपसे कम्युनिकेशन हो रहा है, जैसे आपको स्पीकर से कुछ सुनाई दे रहा है तो वो आपसे कम्युनिकेशन हो रहा है। तो आउटपुट डिवाइसेज है जो क्या करती है, आपसे कम्युनिकेशन करती है। तो बाईस नंबर क्वेश्चन देखते हैं। External devices such as printer, keyboard and modem are known as, तो ये क्या है, all of the above, peripherals भी हैं, एड ऑन डिवाइसेस भी हैं, ठीक है, क्योंकि अलग से डिवाइसेस ऐड होती है, और स्पेशल बायस भी है जो कि आपके द्वारा इसमें अटैच किए जाते हैं। तो इसका जो राइट आंसर है वो क्या है, all of the above, peripheral devices, add on devices और स्पेशल बायस, ठीक है फ्रेंड्स। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं हम ट्वेंटी थर्ड नंबर पे। तो इम्पैक्ट प्रिंटर का एक क्वेश्चन वापस आया हमारे पास। तो इम्पैक्ट प्रिंटर्स are या इज, तो डॉट मैट्रिक प्रिंटर्स क्योंकि डायरेक्ट पेपर पे प्रिंट करता है, ये भी एक इम्पैक्ट प्रिंटर है। लाइन प्रिंटर क्योंकि एक एक लाइन को क्लिक करके प्रिंट करता है, ये भी इम्पैक्ट प्रिंटर है जो कि डायरेक्ट पेपर पे ही प्रिंट कर देता है, और डेजी व्हील प्रिंटर, इसके अंदर एक व्हील्स लगे होते हैं जो कि जैसे जैसे व्हील्स मूव होते हैं वैसे वैसे पेपर पर प्रिंट होता चलता है। तो ये भी क्या है, एक इम्पैक्ट प्रिंटर है। तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑल ऑफ the above. तो ये तीनों ही तरह के इम्पैक्ट प्रिंटर है। इम्पैक्ट प्रिंटर का मैं वापस से बता देता हूँ आपको। इम्पैक्ट प्रिंटर वे प्रिंटर होते हैं जो डायरेक्ट पेपर पे ही आपको आउटपुट दे देते हैं, वो इम्पैक्ट प्रिंटर कहलाते हैं। नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर वो होते हैं जो कि एक हीटिंग को जनरेट करते हुए ड्रम से होते हुए एक इंप्रेशन को पेपर पे प्रिंट करते हैं, वो कहलाते हैं non impact printer. Next twenty four number question, input devices that use a special ink that contains magnetizable partial of iron oxide is M I C R. ठीक है, M I C R means magnetic ink character reader. ये क्या करती है, एक स्पेशल इनपुट डिवाइस होती है जो कि एक स्पेशल इंक से कुछ मैग्नेटिक करेक्टर्स होते हैं जिनमें आयरन ऑक्साइड के भी कुछ पार्ट होते हैं, उनको रीड कर लेती है मैग्नेटिक इंक। जैसा कि इसके नाम से पता लग रहा है मैग्नेटिक इंक, इसकी फुल फॉर्म क्या है, मैग्नेटिक इंक करेक्टर रिकॉग्निशन। ठीक है, ये भी आपका एक क्वेश्चन बनता है जो क्या करता है, मोस्टली किस पे होते हैं, ये जो आपके चेक होते हैं बैंक्स के, ठीक है, इनके ऊपर आपके जो M I C R code लिखा होता है वो वो ही कोड हो ये होता है जो कि एक मैग्नेटिक इंक के थ्रू रीड किया जाता है एक बैंक से दूसरे बैंक में फॉर फर्दर प्रोसेसिंग के लिए। तो एम आई सी आर क्या stand for magnetic ink character recognition. Next twenty five number question, laser printer and inkjet printer are an example of non impact printer. क्योंकि ये क्या करते हैं, इंप्रेशन को ड्रम के थ्रू एक पेपर पे इम्प्रेस करते हैं और हीटिंग को यूज करते हैं, तो डायरेक्ट ये इम्पैक्ट नहीं करते हैं पेपर पे, इसीलिए इनको क्या करते हैं, नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर कहा जाता है। और इम्पैक्ट नॉन इम्पैक्ट का मैं आपको ऊपर भी पहले भी बता चुका हूँ। Next twenty six number question, L C D stand for. तो एल सी डी की जो फुल फॉर्म वो क्या वो क्या है, लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले। एक लिक्विड फॉर्म में इसके अंदर क्रिस्टल डिस्प्ले होता है जो कि क्या रखता है, एक आपको डिस्प्ले प्रोवाइड करवाता है एल सी डी का। तो लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले, थोड़े टाइम पहले एल सी डी चलती थी, अभी भी आपको मार्केट में एल सी डी दिखाई दी जाएगी, लेकिन अब जो मॉडर्न टाइम है उसमें एल ई डी आ गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन एल ई डी से रिलेटेड ही है। एल ई डी स्टैंड फॉर, तो एल ई डी क्या है, लाइट एमिटेड डायोड। एक डायोड के फॉर्मेट में लाइट एमिटेड डायोड कहलाती है ये, तो इनको क्या कहा गया, एल ई डी। इसकी और भी आपको डिटेल में देखना हो तो आप गूगल में जाके सर्च कर सकते हैं। Twenty eight number M I C R, the magnetic ink character recognition, इसकी जो फुल फॉर्म है consist of only two digit zero and one. तो क्या ये दो ही डिजिट रखती है जीरो वन, तो ये ट्रू है फॉल्स है, तो ये बिल्कुल फॉल्स है। इसका जो स्टेटमेंट है ये फॉल्स है। ये कंसिस्ट क्या करती है, zero to nine and four special characters. ठीक है, तो it supports only fourteen symbols. तो एम आई सी आर क्या होता है, चेक पे यूज होता है, जो मैंने आपके पहले एक बार बताया था। और एम आई सी आर की फुल फॉर्म क्या है, मैग्नेटिक इंक कैरेक्टर रिकॉग्निशन, जो कि केवल जीरो वन पे काम नहीं करती है, तो ये गलत है।
स्टेटमेंट ये जीरो टू नाइन जो नंबर है उनको रखती है और चार स्पेशल कैरेक्टर्स और इसमें शामिल होते हैं। तो इस तरीके से टोटल जो फोर्टीन नंबर्स हैं, फोर्टीन जो सिंबल्स हैं वो इसमें शामिल की जाते हैं। इसी तरीके से ट्वेंटी नाइन क्वेश्चन पे चलते हैं, जो इसका आ गया है M I C R stand for, ये मैं आपको बता चुका हूँ बार बार, मैग्नेटिक इंक कैरेक्टर रिकग्निशन। तो इस पर मेरे को ज़्यादा डिटेल में अब बात करने की रिक्वायरमेंट नहीं है। तो हम चलते हैं हमारे थर्टी नंबर क्वेश्चन पे। ये आज की क्लास का लास्ट क्वेश्चन है। Name the device that converts text information into spoken sentence. Device का नाम बताओ जो कि क्या करती है, जो हमारे द्वारा जो बोले गए सेंटेंस है उनको टेक्स्ट इंफॉर्मेशन में कन्वर्ट कर देती है, वो क्या कहलाती है? स्पीच सिंथेसाइजर, जो कि जो ब्लाइंड पर्सन्स हैं उनके लिए काम में आती है काफ़ी। जो जैसे जैसे वो बोलते हैं तो ये जो स्पोकन है उसके थ्रू स्पीच सिंथेसाइजर क्या करता है, उनको कन्वर्ट कर देता है टेक्स्ट इंफॉर्मेशन में। ठीक है, तो ये हमारे आज के क्वेश्चन थे कुछ। तो स्पीच सिंथेसाइजर भी आप याद रख लोगे काफ़ी अच्छे से। और मेरे वापस से आपको रिक्वेस्ट है कि ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप इनको ज़रूर रीड कीजिए और आपके जो इंपॉर्टेंट एग्जाम जो होंगे आपके कंपटीशन एग्जाम, उसमें ये काफ़ी हेल्प करेंगे आपकी। आप ज़्यादा से ज़्यादा मेरा वीडियो लाइक करना और शेयर करना ना भूलिएगा। Thank you friend.